क्या आप भी flipkart में अपना address change करना चाहते हो? क्या आपको नहीं पता flipkart में अपना address kaise change करते हैं? तो दोस्तों, आज के इस video में हम आपको बताएंगे flipkart में अपना address kaise change करते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज की video शुरू करते हैं। लेकिन उससे पहले दोस्तों मैं आपको बता दूं, अगर आप इस चैनल पर नए आते हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर देना और साथ ही में बेल आइकन को प्रेस करके ऑल का ऑप्शन सिलेक्ट कर लेना, ताकि हम जो भी वीडियोस डालें उसका नोटिफिकेशन आप तक तुरंत मिल सके। दोस्तों, flipkart में अपना address change करने के लिए सबसे पहले आपको अपना flipkart का एप्लीकेशन ओपन करना पड़ेगा। जैसे कि आप लोग देख सकते हो, हमने हमारे flipkart का एप्लीकेशन ओपन कर दिया है। अब दोस्तों, flipkart का एप्लीकेशन ओपन करने के बाद आपको ऊपर थ्री लाइन दिखाई देगी, ठीक है। तो आपको सिंपल से उन थ्री लाइन के ऊपर क्लिक कर देना है। जब आप उन थ्री लाइन के ऊपर क्लिक कर देंगे तो आपके सामने एक साइड बार ओपन होगा और उस साइड बार में आपको flipkart के कुछ ऑप्शन मिलेंगे। तो आपको सबसे नीचे थर्ड नंबर पे एक ऑप्शन दिखेगा my account का, तो आपको सिंपल से उसके ऊपर क्लिक कर देना है। जब दोस्तों आप my account के ऊपर क्लिक कर देंगे तो आप अपनी प्रोफाइल में आ जाएंगे flipkart के, ठीक है। तो इधर आपको क्या करना है, थोड़ा नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करने के बाद दोस्तों इधर आपको और एक ऑप्शन मिलेगा माय एड्रेसेस का, ठीक है। और उसके नीचे एक लिखा होगा व्यू मोर, ठीक है। तो आपको सिंपल से क्या करना है, व्यू मोर के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जब आप व्यू मोर के ऑप्शन पर क्लिक कर दोगे तो आपके सामने आपने जो पुराना वाला address डाला था वो यहाँ पर आ जाएगा। तो आपको अभी क्या करना है दोस्तों, इधर आपको थ्री डॉट्स दिखेंगे उसी address में, तो आपको सिंपल से उन थ्री डॉट्स के ऊपर क्लिक कर देना है। जब आप उन थ्री डॉट्स के ऊपर क्लिक कर देंगे तो आपके सामने दो ऑप्शन आएंगे। पहला वाला ऑप्शन होगा एडिट का और सेकंड वाला ऑप्शन होगा रिमूव का। अगर दोस्तों आप ये address नहीं रखना चाहते, यानी कि address अभी आपके कोई काम का ही नहीं, तो आप सिंपल से इधर से रिमूव कर देंगे। अगर आप यही address में कुछ चेंजेस करना चाहते हो तो इधर एडिट के ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। जैसे कि पहले मैं आपको दिखा देता हूँ एडिट के ऑप्शन पर क्लिक करके। अभी मैंने एडिट के ऑप्शन पर क्लिक कर दिया है। तो दोस्तों आपने जो भी address डाला होगा वो address यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। तो आप इधर अपनी इन्फॉर्मेशन फिल कर लेना। जब दोस्तों आप अपनी इंफॉर्मेशन यहाँ पर फिल कर दोगे तो आपको नीचे एक ऑप्शन दिखाई देगा होम और वर्क। अगर आपके होम का address है तो होम कर दीजिएगा। अगर आप जॉब करते हैं और अगर आपने जॉब का address दिया है तो सिंपल से आप वर्क के ऊपर क्लिक कर देना। उसके बाद दोस्तों नीचे सेव address का एक ऑप्शन आएगा, उसके ऊपर सिंपल से क्लिक कर देना है आपको। जब दोस्तों आप सेव के ऑप्शन पर क्लिक कर दोगे तो आपका address change हो जाएगा, यानी कि एडिट हो जाएगा। अगर समझो आपको ये address रखना ही नहीं है, दूसरा ही डालना है, तो सिंपल इधर थ्री डॉट्स के ऊपर क्लिक कर देंगे और इधर जो नीचे रिमूव का ऑप्शन आ रहा है उसके ऊपर क्लिक कर देंगे। उसके ऊपर क्लिक कर देने के बाद दोस्तों आपका address ये वाला रिमूव हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद ऊपर आपको और एक ऑप्शन दिखेगा न्यू address, ठीक है, उसके ऊपर क्लिक कर देंगे आप। जब आप न्यू address पे क्लिक कर दोगे तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस नजर आएगा। तो आपको सिंपल से अपने नए address की इंफॉर्मेशन यहाँ पर फिल कर देनी है। जब दोस्तों आप अपने address की इंफॉर्मेशन यहाँ पर फिल कर दोगे तो आपको नीचे सेव address के ऊपर क्लिक कर देना है और जब आप सेव address के ऊपर क्लिक कर दोगे तो आपका address अपडेट हो जाएगा, यानी कि ऐड हो जाएगा नया वाला। तो इस तरह से आप अपने address को change कर सकते हो, अपडेट कर सकते हो।